Hi guys, welcome back to my channel Himachal Dream Properties. Guys आज ना बहुत अच्छी जगह लेके आया हूँ, Distt.Kangra भी नहीं बोल सकता यार, <laughs> असल में डिस्ट्रिक्ट चंबा में। और आप मानेंगे नहीं, इतना सा फर्क है। मैं यहाँ खड़ा हूँ, अगर यहाँ से सौ मीटर आगे जाऊँगा तो Distt.Kangra है। और ये लैंड जिस पे मैं खड़ा हूँ, जिसकी मैं बात करने जा रहा हूँ, ये डिस्ट्रिक्ट चंबा में पड़ती है, बिल्कुल बॉर्डर पे हूँ भाई। तो मेरे को खुद समझ नहीं आ रहा चंबा का हूँ <laughs> कांगड़ा का हूँ, राइट। बहुत प्यारी लैंड है, नियर बाई शाहपुर। शाहपुर सुना होगा, Distt.Kangra में पड़ता है। जब पठानकोट वाले रोड पे जाते हैं, उस रोड से हार्डली चार पाँच किलोमीटर ऊपर है धर्मशाला वाले रोड पे, करेरी वाला रोड। काफ़ी लोग करेरी जानते भी हैं, जो यहाँ से धर्मशाला को रोड निकला है, करेरी ट्रैक भी चलता है और कुछ और भी चीज़ें, मतलब स्नो पॉइंट है अच्छा, और आने वाले समय में बहुत बूम करने वाला है यहाँ पर। तो एक्चुअली क्या है, यहाँ पर इस समय जो शिमला वाला, पठानकोट से शिमला जो फोर लेन बन रहा है, बहुत सारे घर जो हैं वो बीच में उजड़ भी रहे हैं, क्योंकि भाई रोड बनेगा तो घर तो जाएंगे ही जाएंगे। तो गाइस उस हिसाब से ना लोगों के आशियाने के लिए, नए आशियाने के लिए, यहाँ बसने के लिए बेस्ट जगह है। शाहपुर, शाहपुर क्या है, प्लेन है, नीचे है, लेकिन जिस जगह पे मैं हूँ ये कुछ नहीं, तीन चार किलोमीटर शाहपुर से ऊपर है। और भाई यहाँ से व्यू अभी दिखाऊंगा आपको। और लैंड बहुत अच्छी है, लंबा पैच है, बड़ा पैच है। जो इन्वेस्टर्स हैं जिन्हें बड़ा पैच जो है खरीदना है, पचास कनाल देने वाले हैं, ठीक है। तो मैं आपको लैंड दिखाता हूँ। गाइस ये देखिए, बहुत ही प्यारा पैच है। व्यू तो मैं अभी पूरा दिखाऊंगा। ये जो सूखा दरख्त है, इससे थोड़ा सा आगे एज तक फिफ्टी कनाल्स ये लैंड है, ज़्यादा है लेकिन जो ओनर ने उन्होंने फिफ्टी कनाल्स ही देनी है। और ये डिस्ट्रिक्ट चंबा है भाई। और वो देख रहे हैं आप पीछे आम के पेड़, वो Distt.Kangra है। <laughs> और ये जो खाली जो पैच आप देख रहे हैं, ये डिस्ट्रिक्ट चंबा है। ये देखिए, ये जितने आप आम के पेड़ देख रहे हैं, घने पेड़ देख रहे हैं, ये टोटल Distt.Kangra है। और उससे इस तरफ ये जो बिल्कुल खेत जो दिख रहे हैं खाली, ये टोटल डिस्ट्रिक्ट चंबा है। वो देखिए लास्ट में ना डैड जो है वार्तालाप कर रहे हैं। <laughs> ये देखिए गाइस व्यू, अरे एंडलेस व्यू है। यहाँ से गग्गल कांगड़ा, अगर हम दूरबीन लेके बैठ जाए ना, बड़ी दूर दूर तक का, घर के अंदर तक का नजर आ जाएगा भैया, क्या हो रहा है, क्या पक रहा है। ये देखिए नीचे सारा शाहपुर। तो आप खुद देखिए इस लैंड को, बहुत ही खूबसूरत लैंड है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि ये सीढ़ी नुमा है, स्टेप वाइज। तो ऊपर कोई बनाता है, उसके बाद नीचे कोई बनाता है, नीचे कोई बनाता है, भाई किसी का भी व्यू नहीं खत्म होने वाला है। और शाहपुर के पास इस तरह का कौन जो है एक्सपेक्ट करेगा। ये देखिए, ये टोटल आगे जो है शाहपुर है, फिर उसके बाद द्रमन इलाका आता है, और यही रास्ता आगे जो इस तरफ है पठानकोट की तरफ निकल जाता है, और वहाँ से ऊपर की तरफ जो है इस तरफ अगर जाएंगे तो चंबा की तरफ निकलेगा, प्रॉपर चंबा। <laughs> और अभी हमें चंबा डिस्ट्रिक्ट।
तो गाइस ये देखिए 50 कैनाल्स का ये जो है पूरा रकबा है। और इससे नीचे जो है वो देखिए, जो आप ये वाले बीच में जो ये लंबे वाला जो बीच में पेड़ देख रहे हैं, यहाँ तक इसकी बाउंड्री है। और इससे नीचे जो है वो भी अलग जो है वो सेल पे, अगर इन सबको सारों को हम मिला लेंगे तो भाई ढाई सौ तीन सौ कनाल बन जाएगी। मतलब अगर किसी ने इन्वेस्ट करना है और प्लॉटिंग के हिसाब से बेस्ट जगह है। प्राइस में बता दूं, प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है, नॉमिनल है भाई, बारह लाख रुपया कनाल है। बाकी क्या होता है, जब हम ऑन टेबल बात करेंगे तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ आगे पीछे रहेगा ही, जो प्राइस है वो कम ज़्यादा होगी ही, कम होगी, ज़्यादा तो नहीं होगी। तो आप देखिए जिस हिसाब से ये जगह है, एक बार दोबारा बता देता हूँ। ये देखिए बहुत प्यारी जगह है भाई। मतलब मैं स्पेशल इस जगह को देखने आया, पिछले तीन दिनों से प्लानिंग कर रहा था कि जब डैड के बाद ज्वाला जी जाऊँगा तो यहाँ ज़रूर आऊँगा, तो आज यहाँ पे आया हूँ सिर्फ इसलिए क्योंकि फ़ोटोज़ मुझे भेजी गई थी, मुझे बहुत प्यारी जगह लगी पर्सनली। कुछ तो खुद रखेंगे ही हम, और बाकी कोई इन्वेस्ट अगर करेंगे तो भाई प्लॉटिंग करके बेच भी देंगे, बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल बिजनेस रहेगा। क्योंकि अगर आप, मैं पचासी कनाल की बात करता हूँ, अगर कोई ढाई सौ तीन सौ में कर लेगा तो बहुत ही अच्छा सौदा है उनके लिए, तो फिर ये अरबों में जाएगी जो जगह है। बारह लाख बारह लाख पर कनाल से आप मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, पचास को भी और दो सौ ढाई सौ को भी, बाकी नेगोशिएशन ऑन टेबल। ये देखिए, तो ऐसा व्यू ना नहीं मिलेगा। और धर्मशाला सिर्फ यहाँ से बारह किलोमीटर है, थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो बैक साइड में ऊपर की तरफ ना पूरी धौलाधार रेंज भी दिखती है। तो गाइस बहुत ही अच्छा मौका है इस समय। तो मेरे हिसाब से जो भी अच्छे इन्वेस्टर है, देखिए काम तो हम कर ही सकते हैं, आपको पता है फील्ड में होते हैं, क्लाइंट्स की, छोटे क्लाइंट्स की तो कमी नहीं है, दस बीस पचास लाख वाले तो मतलब इतने क्लाइंट्स हैं। और मुझे लगता है शायद अगर मैं अपनी कहूँ तो चार हज़ार से ज़्यादा क्लाइंट्स होंगे अपने पास, दस लाख से लेकर डेढ़ करोड़ के बीच में। उससे जो ज़्यादा बड़े हैं वो फिर थोड़े कम हैं, वो शायद तीन सौ चार सौ रहेंगे, पर मैं इतने की बात कर रहा हूँ। तो अगर आपने इन्वेस्ट करना है किसी ने, जो अच्छे इन्वेस्टर हैं या दो तीन पार्टनर्स मिलके करना चाहते हैं, पूरा बजट आपका नहीं होता है, तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं। बाकी बिकवाना हमारा काम है, क्योंकि मुझे फ्यूचर पता होता है। देखिए मैं कई बार बताता हूँ, मैं इस फील्ड में बहुत टाइम से हूँ, बहुत एक्सपीरियंस भी है। चलो खुद भी कहूँगा क्योंकि है, बाकी लोग तो कहते ही हैं, मैक्सिमम जो मुझे अच्छी तरह से जानते हैं उनको पता ही है कि हमारा एक्सपीरियंस क्या है, किस तरह से काम करते हैं। तो कोई बहुत अच्छा प्रॉफिट रहेगा। Shahpur Distt.Kangra, धर्मशाला बाईस किलोमीटर है, शाहपुर मैंने बता दिया। पठानकोट जो नेशनल हाईवे है उससे सिर्फ तीन किलोमीटर, साढ़े तीन किलोमीटर ऊपर है। और यहाँ नीचे ना बहुत अच्छी कोठियाँ बनी है, यहाँ से एक किलोमीटर नीचे तक। तो मैं वही सोच रहा था, पूरा मैं आया इसी विजन के साथ था देखने के लिए कि यहाँ पर क्या हो सकता है, जितने भी फोर लेन पे जो लोग अभी उजड़ेंगे <clears throat> उनको यहाँ बसाया जा सकता है कि नहीं बसाया जा सकता है। तो मैं रियली बताऊँ, जो नीचे वाला आपने पूरा व्यू देखा है भाई, वहाँ तो फिर भी मैं बोल रहा हूँ प्लेन्स हैं, व्यू नहीं है। यहाँ पे बड़ी अच्छी ठंडी हवा भी चल रही है अभी, और यहाँ से जो व्यू है भाई personally it's awesome, awesome view है, ऑसम व्यू।
और आज के समय में अगर आप प्लेन्स के साथ आपको एक छोटा सा, जैसे राजस्थान के पास आपको माउंट आबू मिल जाता है <laughs> तो उसी तरह से ये मैं कहूँगा, तो शाहपुर के साथ आपको एक दूसरा माउंट आबू मिल गया, हिल स्टेशन। <laughs> तो आप प्लीज़ और वीडियो को चेक करें, अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। शेयर इसलिए करें ताकि अगर आप नहीं तो आपके कोई अच्छे जानने वाले फ्रेंड्स रिलेटिव इन्वेस्ट करना चाहें, ठीक है जी। और बाकी टच में ज़रूर रहें, अगर आप नहीं भी कर पा रहे हैं, आपके पास उतना बजट नहीं है, तो आप इंतज़ार करें, क्योंकि कुछ ना कुछ तो हम कहीं ना कहीं से इन्वेस्टर तो लेके आएंगे, कुछ खुद इन्वेस्ट करेंगे, कुछ इन्वेस्टर से करवाएंगे, क्योंकि PLOTTING तो करनी है, जगह समझ आ चुकी है भाई, ठीक है। तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।